RAJYAPAL अनुसुईया उइके ने चिकित्सा शिक्षा के विद्यार्थियों से आग्रह किया है कि वे दूरस्थ और पहुंचविहीन क्षेत्रों में अपनी सेवाएँ दें ताकि इन इलाकों में भी बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएँ मिल सकें। RAJYAPAL कल रायपुर के पंडित जवाहरलाल नेहरू स्मृति चिकित्सा महाविद्यालय की व्हाइट कोट सेरेमनी और चरक शपथ समारोह में शामिल हुई। कार्यक्रम को संबोधित करते हुए RAJYAPAL ने कहा कि चिकित्सा पाठ्यक्रम में प्रवेश लेने वाले विद्यार्थी जब पढ़ाई पूरी कर बतौर चिकित्सक अपनी सेवाएँ देंगे, तब वे सीधे तौर पर आम लोगों से जुड़कर उनकी समस्याओं को दूर कर पाएँगे। तभी उन्हें इस पेशे का वास्तविक उद्देश्य और व्हाइट कोट का महत्व भी पता चलेगा। उन्होंने कहा कि राष्ट्रीय आयुर्विज्ञान आयोग की पहल पर एमबीबीएस के प्रथम वर्ष में प्रवेशरत विद्यार्थियों को दिलाई जाने वाली हिपोक्रेटिक ओथ को चरक शपथ से बदलने का निर्णय सराहनीय है। इस पहल से विद्यार्थी भारतीय परंपरागत चिकित्सा और इसके गौरवपूर्ण इतिहास से परिचित होंगे। साथ ही ये शपथ चिकित्सा के क्षेत्र में भारत के योगदान का भी सम्मान है। इस मौके पर चिकित्सा शिक्षा विभाग के संचालक डॉक्टर विष्णु दत्त ने नए विद्यार्थियों को चिकित्सा नैतिकता के पालन के लिए चरक शपथ दिलवाई। वहीं चिकित्सा महाविद्यालय की अधिष्ठाता डॉक्टर तृप्ति नागरिया ने महाविद्यालय की स्थापना और उपलब्धियों से संबंधित जानकारी साझा की।